ब्रांड्स ने कहा डीआईवाई छोड़ दो, प्रेरणा ने कहा कंडीशनर छोड़ दो। अब एक समय आएगा कि सब बोलेंगे नहाना ही छोड़ दो। जी नहीं, इतना ऑप्टिमिस्टिक मत होइए, ये कोई नहीं बोलने वाला है, नहाना तो पड़ेगा, समझे ना। और प्रेरणा ने कब कहा कि कंडीशनर नहीं करना? कंडीशनिंग कीजिए, लेकिन घर पर बनाइए कंडीशनर, प्री कंडीशनर यूज कीजिए, सिंपल। अब देखिए, अगर आपको डाउट हो रहा है ना, तो आप अपना जो बाहर वाला कंडीशनर उसको यूज कीजिए और फिर जो मैं बताऊंगी प्री कंडीशनर उसको यूज कीजिए और फिर खुद ही मैच कर लीजिए कौन सा वाला बेटर है। हम पहले ही जीत जाएंगे, बता रहे हैं। तो कर दीजिए हमें चैलेंज और ट्राई कीजिए इसको नहाने से पाँच से दस मिनट पहले और फिर देखिए मैजिक। आइए जानते हैं क्या है ये प्री कंडीशनर्स और कैसे इस्तेमाल करना है।
Before starting the video, do subscribe to my channel and hit the bell icon. अब मैं वीडियोस अपलोड करूंगी तो आपको पता तो होना चाहिए ना, सो प्लीज जल्दी से कर दीजिए।
Hello to my beautiful people present over here, welcome back to the channel. आशा करती हूँ आप सभी स्वस्थ हैं, खुश हैं, अपना ख्याल रख रहे हैं और काफ़ी पॉजिटिव हैं। अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो ज़रा जाकर एक ब्यौरा तो कीजिए, चैनल को चेकआउट तो कीजिए और अपना रीज़न ढूंढिए कि क्यों आप इस चैनल को सब्सक्राइब करना चाहते हैं। जी हाँ, सही पकड़े हैं, बहुत सारे रीज़न हैं हमसे जुड़ने के। तो देखिए, परखिए, जानिए और खुद चूज कीजिए कि क्यों आप इस चैनल को सब्सक्राइब करना चाहते हैं। To all my wonderful people present over here, please video को लाइक करना मत भूलना, बार बार भूल रहे हो। इस वीडियो को अगर 25,000 लाइक्स नहीं दिए ना, मैं अब हेयर की वीडियो नहीं डालूंगी, प्रॉमिस। आज के वीडियो में मैं आप सभी के साथ शेयर करने के लिए आई हूँ एक प्री कंडीशनर, यानी कि नहाने से पहले इसको आपको करना है और जब आप नहाएंगे, शैम्पू करेंगे तो उसके बाद ऐसन बाल हो जाएंगे ना कि वापस आके बोलना पड़ेगा कि प्रेरणा कमाल बताया है। वो तो मैं हमेशा ही बताती हूँ, लेकिन ट्राई कीजिएगा प्लीज़ एक बारी, कोई side effect नहीं है, घर की चीज़ें हैं, सिंपली हम इसको you know बस मिक्स एंड मैच करने वाले हैं और बालों में लगाने वाले हैं और उसके बाद आप देखेंगे कि कमाल हो जाएगा। तो आइए जानते हैं what all needs to be done. Be positive about it और उसके बाद ट्राई कीजिएगा। स्केप्टिकल होंगे तो वैसे रिजल्ट नहीं मिलने, इसलिए ध्यान से सुनिए, समझिए। अगर फिर भी डाउट हो तो थोड़ा और पढ़िए और फिर ट्राई कीजिए। आइए जानते हैं how to do. For the remedy, step number one, मिष्टी दोई का प्रिपरेशन। जी हाँ, सबसे पहले आप एक ग्लास जार ले लीजिए। इसमें आपको लेना है एक बड़ा चम्मच शहद यानी कि हनी। जो हनी आप खाते हैं एडिबल ग्रेड, वो वाला हनी आप यहाँ पर ले लीजिए। और इसमें आपको लेना है अप्रॉक्सीमेटली तीन से चार बड़े चम्मच दधी यानी कि दही आपको इसमें लेना है। अच्छे से मिक्स कर दीजिए, बॉटल को बंद कर दीजिए और रेफ्रिजरेशन के लिए फ्रिज में रख दीजिए। डन।
तो एक पार्ट तो आपका रेडी हो चुका है। जो आलसी लोग हैं, जो ऑफिस जाते हैं, जिनके पास समय नहीं है, उनके लिए बहुत अच्छा विकल्प है, बस निकालना, मिक्स करना और you know you are good to go. तो ये एक पार्ट बना के हमने फ्रिज में रख दिया है फॉर पार्ट नंबर टू। जब भी आपको अपने बालों के लिए कंडीशनिंग करनी है, आज सर्द होना है, आप फटाफट लेंगे एक केला। जी हाँ, ना ज़्यादा पका हुआ ना ज़्यादा कच्चा, बिल्कुल इतना जो हम खाने के लिए चूज़ करते हैं। इसको आप एक ब्लेंडिंग जार में ले लेंगे, थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे और अच्छे से घुमा लेंगे। डन। केले के अंदर इतने सारे रेशे होते हैं कि वो बालों में चिपक जाते हैं और उसके बाद फिर आप आके लिखते हैं कि प्रेरणा क्या कराया, हमारे तो बाल ही नहीं धुले। इसीलिए आप इसको छन्नी की मदद से अच्छे से छान लेंगे और अप्रॉक्सीमेटली आधी कटोरी आपके पास ये छना हुआ केला आ जाएगा, जो कि इतना बढ़िया स्मूथनर है आपके बालों के लिए कि मैं आपको बता ही नहीं सकती। बनाना हेयर मास्क किस किस ने ट्राई किया, प्लीज़ नीचे लिखकर बताइए लोगों को कि क्या कमाल ये आपके बालों के लिए कर सकता है। और इसमें आपको लेना है वो जो आपने मिष्टी दोई बनाई थी, बस उसके दो बड़े चम्मच आप इसमें डाल लीजिए, अच्छे से मिक्स कर लीजिए। और जब भी एप्लीकेशन करना है उसी समय आधा चम्मच ऑलिव ऑयल यहाँ पर ले लीजिए। भाई देखिए कंडीशनिंग हो रही है, फिर होगी नहीं, फिर आप बोलोगे प्रेरणा क्या बताया। ऑलिव ऑयल ये सारे के सारे जो अच्छे अच्छे इंग्रेडिएंट्स है ना, इनके न्यूट्रिएंट्स को लेके अंदर तक पेनिट्रेट करता है। और आप जो मार्केट बेस्ड कंडीशनर यूज करते हो ना, उसमें क्लियरली लिखा होता है कि स्कैल्प पे नहीं लगाना, टकले हो जाओगे। पढ़ लेना, मैं नहीं बोल रही हूँ, खुद ही पढ़ लेना अपना कंडीशनर। ऐसा होता है। लेकिन ये वाला जो कंडीशनर है ना, इसको खा भी लेना और उसके बाद लगा भी लेना, नो टेंशन एट ऑल। आप स्कैल्प पे लगाओ, स्ट्रैंड्स पर लगाओ, एंड्स पर लगाओ, कोई परेशानी नहीं है, कहीं भी लगाओ and you are going to be really happy. अच्छे से सारे के सारे स्कैल्प को, लेंथ को अच्छे से कवर कर लीजिए और उसके बाद शावर कैप लगा के just go around doing your work और फिर नहाने चले जाइए। नहाते समय पहले बॉडी नहा लीजिए और उसके बाद लास्ट में हेड वॉश कीजिए, थोड़ा सा और समय मिल जाएगा इसको अपने बालों में थोड़ा मैजिक करने के लिए। और जब आप हेड वॉश करेंगे ना, शैम्पू, नॉर्मल शैम्पू, उसके बाद धोते समय पर आपको पता चल जाएगा हो गया मैजिक, भैया कुछ तो हो गया, आज तो बाल कुछ थोड़े से हाथ ज़्यादा फिसल रहे हैं, something और the other, and you are going to be really happy. जब शैम्पू कर ले उसके बाद बाहर आ जाएं, नेचुरली अपने बालों को सूखने दीजिए। वो जो कंडीशनर फंडिशनर और वो क्या क्या सीरम वीरम कुछ नहीं, ये इतना ज़बरदस्त प्री कंडीशनर है ना, कुछ लगाने की ज़रूरत आपको महसूस ही नहीं होने वाली है, मैं आपको बता रही हूँ। तो अच्छे से अपने बालों को सुखा लीजिए, जब सूख जाएं उसके बाद कहिएगा कि क्या रिजल्ट रहा। You are going to be really amazed, मतलब इतना हैरान आप हो जाओगे कि भाई हुआ तो हुआ क्या। ये इसीलिए हुआ है क्योंकि आपने जो बनाना यूज़ किया है उसके अंदर इतने प्यारे न्यूट्रिएंट्स होते हैं जो आपके बालों को एकदम smooth आउट कर देते हैं। वो जो फ्रिज आ जाता है, परेशान हो जाते हैं आपके बाल बिकॉज ऑफ डिहाइड्रेशन, ठंड, पोल्यूशन, बहुत सारी चीज़ें, इन सभी चीज़ों से आपके बाल एकदम smooth आउट हो जाते हैं। लैक्टिक एसिड जो कि दही में मौजूद है, जो कि हमने यहाँ पर you know olive oil का इस्तेमाल किया है, ये आपके बालों में वो शाइन इम्पार्ट करता है, वो ग्लॉस इम्पार्ट करता है, जो कि आप हमेशा से अपने बालों में देखना चाहते हैं। बालों को धो लेने के बाद थोड़ा सा एंजॉय कर लीजिएगा अपने खुले स्टैंड्स को, दो चार रील्स बना लीजिएगा और उसके बाद बांध लीजिएगा। देखिए natural remedies होती हैं, रिजल्ट्स बहुत खूबसूरती से देती हैं अनडाउटेडली, लेकिन ज़्यादा प्रोलॉन्ग्ड आप इसको सस्टेन नहीं कर पाते हैं। तो जितना बालों को बंद रखेंगे उतना लंबा आपका रिजल्ट चलेगा। It is just a suggestion, बाकी ऐसा कुछ नहीं है। अगर आप खुला रखना चाहें तो डेफिनेटली रख सकते हैं। Now answering few questions around the remedy. क्या इसे बच्चे यूज कर सकते हैं? जी बिल्कुल कर सकते हैं। बच्चों को तो एक चम्मच खिलाना और एक चम्मच लगाना, नो टेंशन एट ऑल। बहुत ही अमेजिंग Remedy है उनके लिए। क्या इसको हम बनाकर रख सकते हैं? देखिए मैंने आपसे बताया मिष्टी दोई बना के आप रख सकते हैं फॉर अ वीक, और जब भी आपको एप्लीकेशन करना है बनाना उसी समय मिक्स कीजिए और तब लगाइए। इतना इस लेवल का स्टोरेज पॉसिबल है, नॉट मोर देन दैट. आप सभी जानते हैं जो बनाना होता है वो काला हो जाता है थोड़े समय के बाद, तो ज़्यादा हम उसको नहीं बना के रख सकते हैं। इस वे में ही आप इसका स्टोरेज कर सकते हैं। क्या इसके कोई side effect है? जी बिल्कुल कोई side effect नहीं है, लेकिन मेरे परिवार के वो सभी लोग जिनको कुछ ना कुछ डाउट रहता है कि कुछ ना कुछ तो गड़बड़ है या होगी, तो प्लीज़ एक पैच टेस्ट ले लेना। कोई परेशानी थोड़ी ना पैच टेस्ट लेने में, बस अपने यहाँ कान के पास थोड़ा सा लगा के आप देखना, एवरीथिंग इज फाइन दो तीन घंटे के लिए, उसके बाद you are good to go, एकदम इत्मीनान से बिल्कुल रेस्ट अश्योर्ड कि कुछ नहीं होने वाला है। It is going to bear wonderful results for me and try it out for yourself. क्या हम इसको रोज़ इस्तेमाल कर सकते हैं? जी रोज़ तो कुछ भी इस्तेमाल नहीं करना, मैंने आपको हज़ार बार बोला है। मॉडरेटली, जिसकी जो, जिसका जो समय है सिर्फ तभी इस्तेमाल करना है, नॉट मोर देन दैट. इसीलिए जब आप हेड वॉश करेंगे सिर्फ उससे पहले इसका एप्लीकेशन किया जा सकता है। वीकली करेंगे दैट वुड बी सफिशिएंट, इससे ज़्यादा किसी भी चीज़ की अति सही नहीं है, तो प्लीज़ वीकली ही ट्राई कीजिए, नॉट मोर देन दैट. मेरे पास ऑलिव ऑयल नहीं है, अभी के लिए आप डेफिनेटली स्किप कर सकते हैं, लेकिन प्लीज़ मेक श्योर कि ऑलिव ऑयल या कोई भी सिंपल सा ऑयल आप इसमें ज़रूर ऐड करें, ताकि वो जो फ्रिज आ जाता है ना उसको बहुत खूबसूरत टेमिंग मिल जाती है, वो अच्छे से मैनेज हो जाते हैं और आपके लिए ही बेहतर रिजल्ट्स आपको मिलते हैं। तो हमेशा की तरह आशा करती हूँ कि मेरे परिवार को मेरी ये प्रस्तुति भी पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो do give it a thumbs up. अगर चैनल पर नए हैं तो आपको समझ में आ चुका होगा, एक या दो रीज़न तो मिल ही चुके होंगे कि क्यों सब्सक्राइब करना है, तो जल्दी से उस लाल रंग के बटन को क्लिक कर दीजिए और हमारे परिवार का खूबसूरत सा हिस्सा बन जाइए। इस वीडियो को शेयर करना मत भूलिएगा, बहुत सारे लोग हैं जिनको हेयर कंडीशनिंग की आवश्यकता है, उनके साथ शेयर कर डालिए। मैं आप सभी से मिलती हूँ अपनी अगली वीडियो में with something magical for your hair, skin and health. तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखिए। धूप सेकने वाला मौसम आ चुका है तो धूप सेकिए, वरना घर पर अच्छे से दुबक के बैठिए। Lots of love, take care.